नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज रात से पूरे 10 वर्षों तक इन 5 राशियों पर धन लुटाएंगे शनिदेव, कहीं आपकी राशि तो नहीं। दोस्तों, भगवान शनिदेव को कर्मफलदाता कहा जाता है। कहते हैं कि अगर भगवान शनिदेव की कृपा किसी पर हो जाए तो उसके हर काम बनते चले जाते हैं और वह व्यक्ति रंक से राजा बन जाता है। लेकिन अगर भगवान शनिदेव की वक्र दृष्टि किसी पर पड़ जाए तो एक राजा को भी भिखारी बनते देर नहीं लगती। ज्योतिष की माने तो जीवन में हर व्यक्ति को कभी न कभी भगवान शनिदेव की कृपा अवश्य मिलती है। जी हाँ, और प्रकोप भी सहना पड़ता है। कुंडली में शनि किस भाव में बैठे हैं, माना जाता है कि सभी 12 राशियों को कभी न कभी शनिदेव की साढ़े साती और ढैया से गुजरना ही पड़ता है। आमतौर पर शनि एक राशि में करीब 2.5 साल तक रहते हैं। ऐसे में शनि के स्थान से ये तय होता है कि वो मजबूत स्थिति में है या कमजोर स्थिति में। यदि शनि मजबूत स्थिति में होते हैं तो उसके फल बहुत शुभदायक होते हैं, लेकिन अगर शनि की स्थिति कमजोर है तो उस व्यक्ति को इसके परिणाम भी भुगतने पड़ते हैं। ज्योतिष के अनुसार जब शनि गोचर में किसी राशि के चौथे या आठवें भाव पे होते हैं तब इसे शनि के ढैया कहा जाता है। दोस्तों, यदि आपके बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं या फिर आपको अपने जीवन में काफ़ी सारे दिक्कतें, परेशानियां और दुख से गुजरना पड़ रहा है तो फिर आप किसी या फिर किसी रोग से पीड़ित हैं, काफ़ी समय से आप परेशान हैं, तो समझ लीजिए कि भगवान शनिदेव आपसे खुश नहीं हैं। और दोस्तों, भगवान शनि को प्रसन्न करना उतना कठिन नहीं होता। बता दें कि यदि आप हर शनिवार को शनि चालीसा का पाठ 108 बार करते हैं या फिर ओम शम शनैश्चराय नमः मंत्र का जाप करते हैं तो इससे भगवान शनिदेव आपसे जरूर प्रसन्न हो जाते हैं। इसके साथ ही पीपल के पेड़ के नीचे हर शनिवार को सरसों के तेल का दीपक आपको जलाना चाहिए। इस दीपक में काले तिल डाल दें। इसके साथ ही हनुमान जी की यानी कि पूजा पाठ भी करें और उनके चालीसा का पाठ करें। कहते हैं कि शनिवार के दिन हनुमान बाबा की पूजा करने से भी शनिदेव की कृपा प्राप्त होती है। और साथ ही साथ शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए इस दिन गरीब निर्धन को काले वस्त्र, काले तिल का दान अवश्य करें। शनिवार के दिन किसी शनि मंदिर में जाकर सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाएं। किसी गरीब को सरसों के तेल का दान करें। दोस्तों, ये कुछ उपाय जिन्हें अगर आप शनिवार के दिन शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए करते हैं तो आपके ऊपर शनिदेव की असीम कृपा प्राप्त होगी और आपको आने वाले हर समय में शनिदेव की कृपा प्राप्त होती रहेगी।
दोस्तों, बताना चाहेंगे कि फ़िलहाल शनिदेव अभी अपनी स्वयं मकर राशि में चल रहे हैं। जी हाँ, और मार्गीय स्थिति में चल रहे हैं। बताना चाहेंगे कि शनिदेव अपनी स्वयं की राशि मकर राशि में चल रहे हैं और इसी कारण से कुछ विशेष राशियों पर शुभ दृष्टि डाल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि भगवान शनिदेव की शुभ दृष्टि कुछ विशेष राशियों पर पड़ने के कारण अब ये राशि वाले जातक धन से मालामाल होने वाले हैं। यानी कि इन राशि वालों के लिए आने वाला समय अब काफ़ी ज़्यादा शुभ और फलदायी रहने वाला है। भगवान शनिदेव अब इन राशि वालों पर कुबेर का भंडार लुटाने वाले हैं। तो दोस्तों, आखिर ये राशियाँ कौन सी हैं, इन्हें क्या लाभ अपने जीवन में देखने को मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको बताएँगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बताना चाहेंगे कि इन राशि वालों पर अब कलयुग के महाराज शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि आज रात से अगले दस वर्षों तक रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आज रात से अगले दस वर्षों तक भगवान शनिदेव की कृपा कुछ इन विशेष राशियों पर रहने वाली है। अब ये धन से मालामाल होने वाली हैं। इनके भाग को शनिदेव सातवें आसमान पर चमकाने वाले हैं। इनकी रूठी हुई किस्मत भी चमक जाएगी। भगवान शनिदेव की कृपा से इन राशि वालों की तकदीर चमकने वाली है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहली और जो राशि आती है इस लिस्ट में वो है यहाँ पर मिथुन राशि। जी हाँ, मिथुन राशि के आपको बताना चाहेंगे कि आज रात से पूरे दस वर्षों तक भगवान शनिदेव की आपके ऊपर खास कृपा रहेगी। बताना चाहेंगे कि नए कार्य की शुरुआत करके अच्छा खासा आमदनी का स्रोत बना सकते हैं। बिजनेस व्यापार में आप तरक्की करके बहुत आगे जाएँगे। साथ ही इसमें साझेदारी में बिजनेस व्यापार करते हैं तो अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त होगा। कुछ नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। जीवन में चल रही परेशानियाँ अब भगवान शनिदेव आपकी दूर करेंगे और अब आपके जीवन में धन की कोई कमी नहीं रहेगी, क्योंकि भगवान शनिदेव आज रात से आपके ऊपर पूरे दस वर्षों के लिए धन का खजाना लुटाने वाले हैं। जी हाँ, बता दें कि नई जॉब लगेगी, नई नौकरी लगेगी, नई नौकरी में आपको उन्नति रहेगी और लाभ मिलेगा। बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा। स्टाफ के जो लोग काम करने वाले हैं वो आपके कार्य क्षेत्र में आपकी मदद करेंगे। बताना चाहेंगे कि अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बताना चाहेंगे कि आज रात से पूरे दस वर्षों तक अब आपकी किस्मत चमकने वाली है, अब आपकी लॉटरी लगने वाली है। जी हाँ, बता दें कि कई सुनहरे मौके मिलेंगे। वैवाहिक जीवन में खुशियां बरसेंगी, दाम्पत्य जीवन में खुशियां बरसेंगी, संतान प्राप्ति के रूप में प्रबल योग बन रहे हैं। साथ ही घर में शुभ मंगल कार्य और धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। भगवान शनिदेव की खास कृपा आपके ऊपर बनने के कारण अब आपके जीवन में कोई भी परेशानी, दुख, तकलीफ नहीं रहेगी। सारे संकट स्वतः ही भगवान शनिदेव दूर करने वाले हैं। बताना चाहेंगे कि शनिदेव की कृपा के कारण यानी कि आज रात से स्टूडेंट के लिए भी बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे। विद्यार्थी वर्ग पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना के रखेंगे, पढ़ा हुआ लिखा याद रहेगा। पढ़ाई लिखाई पर आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस बना के चलेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। साथ ही प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी, प्रेम जीवन में नज़दीकियाँ रहेंगी, अच्छे खासे रिश्ते रहेंगे। कुछ नए अवसर आपको प्राप्त होगा और इसमें विदेश की यात्राएँ होंगी। विदेश जाकर अच्छे कार्य की शुरुआत करेंगे, नए बिज़नेस व्यापार की शुरुआत करेंगे। किसी मल्टीनेशनल कंपनी से आपको जॉब के लिए ऑफ़र आएगा। साथ ही इसमें धर्म कर्म के कार्य होंगे, अविवाहित जातकों के नए रिश्ते आएँगे, बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर धनु राशि। धनु राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत आज रात से चमकने वाली है और आने वाले अगले दस वर्षों तक अब आपको कोई किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपके जीवन में नए नए चमत्कार देखने को मिलेंगे, नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, रुतबा बढ़ेगा, राजनीतिक क्षेत्र से जुड़ा लगाव बना के रखेंगे तो लाभ होगा। राजनीति में आप एंट्री कर सकते हैं, राजनीति में आपकी अलग एक जान पहचान बनेगी, जिसका सीधा सीधा आपको लाभ मिलेगा। कुछ नए अवसर प्राप्त होने जा रहे हैं और कई सुनहरे अवसर प्राप्त होने के कारण अब आपकी किस्मत बुलंदियों पर रहेंगे। बताना चाहेंगे कि अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत आज रात से अगले दस वर्षों तक के लिए चमकने वाली है। भगवान शनिदेव की खास कृपा आपके ऊपर रहेगी, नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। जीवन में चल रही परेशानियाँ अब भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपकी दूर होगी। बता दें कि इस समय आपके जो बड़े अधिकारी हैं, उच्च अधिकारी हैं, वो आपके काम क्षेत्र में आपकी मदद करेंगे, स्टाफ के लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही बता दें कि आप इसमें जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, वो शत प्रतिशत आपको इसमें सफलता प्राप्त होगी। नए अवसर मिलने से आपको कामयाबी आपके कदम चूमती चली जाएगी। दोस्तों बता दें कि अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है वो है यहाँ पर दोस्तों बता दें मीन राशि। मीन राशि के याद को बताना चाहेंगे कि भगवान शनिदेव की खास कृपा आज रात से पूरे दस वर्षों तक के लिए आपके ऊपर बनी रहेगी। जीवन में अनेक प्रकार की उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी, अनेक प्रकार की सफलताएँ कदम चूमेंगी। करियर, बिज़नेस, व्यापार में आपको बेहतर लाभ होगा, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ बरसेंगी। साथ ही इसमें लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, कामयाबी हर तरफ़ से मिलेगी, नए अवसर मिलेंगे, दोस्तों का इजाफा होगा, दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा, रिश्तेदारों से अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। कई सुनहरे मौके मिलने के कारण अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने वाली है। भगवान शनिदेव की कृपा आज रात से पूरे दस वर्षों तक के लिए इन पाँच राशियों पर पड़ने वाली है। इन पाँच राशियों पर अब धन लुटाते नजर आएँगे। भगवान शनिदेव धन का खजाना लुटाने वाले हैं। बता दें कि अनेक प्रकार के लाभ इन पाँच राशियों को मिलेगी। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा जय शनिदेव। साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।